फ्रेंड्स, आज हम बात कर रहे हैं trident लिमिटेड की। आज trident लिमिटेड के स्टॉक में फाइव परसेंट का अपर सर्किट देखने को मिला। मैं स्टॉक 57 तक पहुंच गया, लेकिन दूसरी तरफ बाजार में आज भयंकर त्राही त्राही मची। सेंसेक्स ज़बरदस्त गिरा और इतनी जो भयंकर गिरावट हुई उसके बावजूद भी trident लिमिटेड के स्टॉक में जो सर्किट लगा वो बहुत ही शानदार है। और सबसे बड़ी चौंकाने वाली बात, बहुत ही भारी वॉल्यूम में आज काम हुआ। काफ़ी दिन के बाद आज trident लिमिटेड के स्टॉक में हमें शानदार वॉल्यूम देखने को मिला। तो ये क्या इशारा कर रहा है? एक तरफ तो बाजार में बड़ी गिरावट हो रही है और दूसरी तरफ trident तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। तो क्या संभावना बन रही है? क्या आगे और अपर सर्किट लग सकते हैं या फिर गिरावट हो सकती है? बहुत सारे क्वेश्चन है लोगों के जिनके आंसर जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो इस वीडियो के माध्यम से उन सारे क्वेश्चन के आंसर आपके मिल जाएंगे। आगे क्या संभावना बन सकती है, क्या इस समय आपको प्रॉफिट बुक करना चाहिए या फिर फ्रेश एंट्री की जा सकती है इस लेवल पे। काफ़ी ज़्यादा मजबूती के साथ स्टॉक आगे दौड़ रहा है, लेकिन बाजार साथ नहीं दे रहा है। बाजार में भयंकर गिरावट है। इस गिरावट के पीछे क्या वजह है उसको भी जानेंगे। दूसरी तरफ बहुत सारे लोग चाहते हैं कि trident लिमिटेड में अब हम इस लेवल पे निवेश करें, तो उनके लिए क्या सजेशन है वो भी इस वीडियो के माध्यम से आपको पता चल जाएगा। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, trident लिमिटेड के स्टॉक ने लगातार तेजी का रुख बनाया हुआ है, बहुत ही शानदार रिटर्न दिया है। जिसने मेरी बात पे भरोसा किया था, पिछले एक डेढ़ साल से मैं लगातार कह रहा था कि इस स्टॉक में आप निवेश करें, यह लंबी रेस का घोड़ा ही आपको मालामाल कर देगा। बात बिल्कुल सच साबित हो गई और बहुत ही कम समय में इसने अपने टारगेट को अचीव किया। और जिस तरह से ये हाफ सेंचुरी मार चुका है, बहुत जल्द ये थ्री डिजिट में भी जाएगा। लेकिन इसके बीच में बाजार में गिरावट आ गई है, तो कुछ सिचुएशन अब चेंज हो सकती है, तो उसको भी एक बार डिस्कस करेंगे। एक बार बाजार के साथ साथ इसके कारोबार को डिस्कस कर लेते हैं। तो स्टॉक ओपन हुआ 55.90 पर, हाई बनाई 57.55 की, लो है 55 का और एंड में 57.55 पर 5% के अपर सर्किट के साथ में इसने क्लोजिंग दी है। अगर बात करें बीएसई की तो one crore fifty four lakh fifty four thousand का वॉल्यूम हुआ। सामने sixty nine lakh six thousand की डिलीवरी उठाएगी, डिलीवरी का परसेंटेज 44.69% है। तो भारी क्वांटिटी के साथ में कामकाज हुआ है बीएसई में। बात एनएसई की करें तो six crore thirty six lakh thirty thousand का वॉल्यूम हुआ, सामने two crore fifty five lakh twenty thousand की डिलीवरी उठाएगी और डिलीवरी का परसेंटेज forty point one one percent. तो दोनों एक्सचेंज में बहुत ही भारी मात्रा में कामकाज हुआ और बड़े वॉल्यूम के साथ में काम हुआ, वो डिलीवरी बेस्ड काम भी बहुत अच्छा हुआ है। अगर हम इसके वॉल्यूम को एनालिस करें तो पिछले एक महीने पहले इसका थ्री करोड़ का वॉल्यूम था, वन वीक पहले फोर करोड़ का वॉल्यूम हुआ था, कल काफ़ी कम टू करोड़ का ही वॉल्यूम था, लेकिन आज एट करोड़ का वॉल्यूम हुआ है। तो कल से चार गुना ज़्यादा आज वॉल्यूम हो चुका है। भारी वॉल्यूम क्या इशारा कर रहा है उसको भी एक बार डिस्कस करेंगे आगे। सेवन पॉइंट सेवन फाइव इसका फिफ्टी टू वीक का लो है, fifty seven point five five fifty two week का हाई है जो आज इसने बना दिया है। तो लगातार स्टॉक अपर सर्किट में दौड़ रहा है और जो मैं कह रहा था कि स्टॉक जब एक बार दौड़ने लगेगा तो रुकेगा नहीं, वो बात सच साबित हो गई। और इसके पीछे वजह है कंपनी का कारोबार। कंपनी न सिर्फ टेक्सटाइल का बिजनेस करती है, इसके साथ में इनका पेपर और केमिकल का भी शानदार बिजनेस है। और इंडिया के अलावा यूएस इनका बड़ा बाजार है और दुनिया के और देशों में भी इनका बहुत ही अच्छा कामकाज है, क्योंकि इनके पास जो प्रोडक्ट है वो यूनिक है और इसीलिए इनको पिछले दिनों बेस्ट डिज़ाइन अवार्ड भी मिला है इनके प्रोडक्ट के लिए, क्योंकि इनके पास जो पैटर्न है, इनकी जो क्वालिटी है वो सबसे अलग है, हटके है। और कंपनी ने अपना जो टेक्सटाइल के अलावा जो इनका केमिकल का बिजनेस है जिसमें वो सल्फरिक एसिड बनाते हैं, दूसरी तरफ इनके जो पेपर सेगमेंट में भी अभी बहुत सारे जो अच्छे अच्छे इनके नोटबुक्स वगैरह भी बन रहे हैं। एजुकेशन सेक्टर में इनका बहुत अच्छा काम है और अब सारी स्कूलें खुल चुके हैं तो उस सेक्टर में भी इनको अच्छी खासी अभी प्रॉफिट देखने को मिल रही है। दूसरी तरफ बहुत सारे जो ब्रांडेड क्वालिटी के प्रोडक्ट बनाती है, जो सबसे बड़ी बात है इनके जो प्रोडक्ट है वो नेचुरल हब से बनते हैं और इसी वजह से विश्व में उनके प्रोडक्ट की काफ़ी अच्छी डिमांड है। यहाँ पे जो रिपोर्ट निकल कर आई है कि टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ का ये जो शेयर है जिसने 138% का ज़बरदस्त रिटर्न दिया है पिछले दो महीने में ही और करीब 1786% का रिटर्न मार्च 2020 के बाद मिल चुका है। तो ये एक मार्केट का खिलाड़ी निकल कर आया है टेक्सटाइल उद्योग का, ये trident लिमिटेड, और बहुत ही शानदार कामकाज हुआ है। लगातार अपर सर्किट में स्टॉक दौड़ रहा है और जो ये तेज़ी बनी हुई है ये बहुत ही शानदार है और आज जो इसके वॉल्यूम में बढ़ोतरी हुई है बहुत ही ज़बरदस्त है और लगातार ये स्टॉक तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। और ये जो तेज़ी बन रही है इसके पीछे वजह है कि trident अपने कारोबार को तेज़ी से आगे बढ़ा रही है और यूएस और यूरोप के मार्केट में इनके प्रोडक्ट की काफ़ी ज़्यादा डिमांड है। जो पेपर के जो सेगमेंट में इनकी जो बहुत सारे जो प्रोडक्ट वो भी अब ऑफिस और एजुकेशनल इंस्टीट्यूट सारे खुल चुके हैं, तो वहाँ पर भी इनकी अच्छी खासी रिकवरी देखने को मिली है। साथ में इनका जो मेन बिजनेस है यानी यान का बिजनेस, उसका जो कमर्शियल प्रोडक्शन का यान का उन्होंने जो नई स्पिनिंग यूनिट्स लगाई थी जिसकी कैपेसिटी 61,440 स्पाइंडल्स है और 480 रोटर्स की है जुलाई 27 में, उस पर भी इनका प्रोडक्शन आना शुरू हो चुका है। तो इस तरह से इनका प्रोडक्शन भी बढ़ चुका है और दूसरी तरफ इनके प्रोडक्ट की डिमांड भी काफ़ी अच्छी है और यूएस और यूरोप के बाज़ार में इनके प्रोडक्ट को हाथों हाथ लिया जा रहा है और इसी वजह से इन्होंने क्वार्टर थ्री का जो रिजल्ट है वो और भी बेहतरीन हो सकता है, क्योंकि जो क्वार्टर टू का रिजल्ट भी शानदार हमें देखने को मिला था और जो संभावना बनी है कि क्वार्टर थ्री का रिजल्ट इससे भी बेहतरीन आएगा। दूसरी तरफ कंपनी का जो रिवेन्यू देखें तो लगातार बहुत ही अच्छा रहा है। अगर हम सितंबर 2020 की बात करें तो 1174 करोड़ रुपीज़ का इनको रिवेन्यू मिला था, जो बढ़कर दिसंबर में 1303 करोड़ रुपये तक पहुंच गया। मार्च 2021 में वो 1345 करोड़ रुपये तक पहुंच गया। जून 2021 में 1482 करोड़ रुपये तक पहुंच गया और सितंबर 2021 आते आते 1692 करोड़ रुपये तक पहुंच गया। तो आप देख लो सितंबर 2020 से ये सितंबर आ गया, लगातार इनके रेवेन्यू में अच्छी बढ़ोतरी हमें देखने को मिल रही है। और दूसरी तरफ अगर हम इनके प्रॉफिट को देखें तो सितंबर 2020 में 106 करोड़ रुपीज़ का इनको प्रॉफिट था, दिसंबर में 112 करोड़ रुपीज़ हो गया, लेकिन मार्च में कुछ कमी हुई थी 76.45 करोड़ रुपीज़ का, लेकिन जून क्वार्टर में ज़बरदस्त जंप देखने को मिला, 207 करोड़ रुपीज़ का इनको प्रॉफिट मिला और सितंबर आते आते इनका प्रॉफिट बढ़कर 235 करोड़ रुपीज़ तक पहुंच गया। तो आप देख लो प्रॉफिट में बहुत ही ज़बरदस्त बढ़ोतरी हुई है। पिछले एक साल में इनका प्रॉफिट दुगुना हो चुका है। और अगर इनके नेटवर्थ की बात करें तो नेटवर्थ भी इनका लगातार बढ़ रहा है। सितंबर 2020 में 3204 करोड़ रुपीज़ था, जो बढ़कर मार्च 2021 में 3328 करोड़ रुपीज़ तक पहुंच गया और सितंबर 2021 में वो 3590 करोड़ रुपीज़ तक पहुंच गया। तो कंपनी लगातार हर मोर्चे पे तेज़ी से आगे बढ़ रही है। यहाँ पे जो है शेयर होल्डिंग पैटर्न में भी बहुत सारे जो आंकड़े हैं वो चौंकाने वाले, जैसे कि यहाँ पे इंस्टीट्यूशन की होल्डिंग बहुत शानदार तरीके से बढ़ चुकी है। पहले 2.53% थी क्वार्टर वन में, अब वो क्वार्टर टू में 3.07% हो गई है। फॉरेन पोर्टफोलियो ने भी निवेश बहुत तेज़ी से अपना बढ़ा दिया है। 1.6% होल्डिंग पहले थी, क्वार्टर टू में वो 2.14% हो गई है। और जिस तरह से आंकड़े जो निकल के आ रहे हैं कि जो एनआरआई है उन्होंने भी अपनी होल्डिंग को बढ़ाया, पहले 0.65% थी उसको 0.67% कर लिया। और दूसरी तरफ क्लियरिंग मेंबर्स की होल्डिंग काफ़ी अच्छी बढ़ी है, पहले 0.15 थी अब वो 0.68% हो गई है। और इससे बात समझ में आ रही है कि इस स्टॉक में लोगों के दाव लग रहे हैं और इसीलिए स्टॉक तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। आपके निवेश को भी कई गुना बढ़ा सकता है, ये लंबी रेस का घोड़ा है, आपको मालामाल कर सकता है। लेकिन दूसरी तरफ एक बड़ा डर बाजार में पैदा हो गया है। आज बाजार में ज़बरदस्त गिरावट, सेंसेक्स 57,107 पर आ चुका है, यानी बिल्कुल 57 से भी थाउजेंड से नीचे जाने को तैयार हो चुका है। आज करीब 1687 पॉइंट की ज़बरदस्त गिरावट हुई, यानी करीब 2.87% बाजार गिर गया, लोगों का ज़बरदस्त लॉस हुआ आज। और ये जो डर है, ये गिरावट हुई, इसके पीछे वजह है कोविड का नया वेरिएंट जो इस अफ्रीका में देखा गया है, ये बहुत ही खतरनाक है और अगर इंडिया में आ गया तो माहौल बिगड़ सकता है, थर्ड वेव आ सकती है बड़ी। और इस डर ने पूरे माहौल को बिगाड़ दिया और जो पॉजिटिव माहौल था वो निगेटिव बन गया। वैसे भी काफ़ी समय से करेक्शन का इंतजार हो रहा था, बाजार में करेक्शन आ नहीं पा रहा था, तो इसको एक बहाना मिल गया इस कोविड का और इस वजह से गिरावट शुरू हो गई है। तो ऐसे में अब संभावना क्या बन रही है? तो फ्रेंड्स, जिसका भी शॉर्ट टर्म और मिड टर्म का इन्वेस्टमेंट है उसको तो इस समय आपको प्रॉफिट बुक कर लेना ही चाहिए। काफ़ी अच्छी तेज़ी बन चुकी है, स्टॉक में कभी भी गिरावट शुरू हो सकती है। अगर गिरावट शुरू होगी तो ये स्टॉक फिर से आपको 35 से 40 के आसपास मिलता हुआ दिखाई देगा। तो इस समय आपको मौके का फ़ायदा उठाना चाहिए और प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए। लेकिन जिसका लॉन्ग टर्म का नजरिया, उसको डरने की कोई बात नहीं है। भले स्टॉक 40 पे आ जाए, फिर से बढ़ के ऊपर जाएगा, तो आपको चिंता की कोई बात नहीं, आप बने रहे। यह डेफिनेटली एक बहुत बड़ा मल्टी बैगर है, आने वाले समय में आपको मालामाल कर सकता है। लोग अब इसमें प्रॉफिट बुक करना शुरू कर चुके हैं और जिस तरह से आज भारी वॉल्यूम हुआ, ये इशारा है कि काफ़ी लोगों ने अपना आज बहुत ज़्यादा प्रॉफिट बुकिंग भी की है। तो यहाँ पे गिरावट की संभावना भी बन जाती है। अगर बाजार में ऐसी ही बड़ी गिरावट हुई तो यहाँ पे लोअर सर्किट भी लग सकता है, फिर आपको निकलने का मौका नहीं होगा। तो आप अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हैं अगर आपका शॉर्ट टर्म और मिड टर्म का नजरिया तो, क्योंकि काफ़ी अच्छी तेज़ी बन चुकी है। लेकिन लॉन्ग टर्म वाले डरे नहीं, ये स्टॉक डेफिनेटली बहुत अच्छा है और बाजार में सबसे अच्छा है। और जैसे मैंने इसके ऊपर भरोसा बताया था, इस कंपनी ने वो करके बताया, क्योंकि कंपनी बहुत मजबूत है, लगातार अपना प्रदर्शन अच्छा जारी रखी हुई है। और सबसे अच्छी बात है इसके पिवट लेवल में जो हम एक बार चेक करेंगे तो यहाँ पे अगर स्टॉक गिरता है तो 53.82 पर इसको फर्स्ट सपोर्ट है। स्टॉक अगर और नीचे गिरेगा तो 52.78 तक जा सकता है और थर्ड सपोर्ट 52.27 का है। ऊपर की तरफ स्टॉक अगर मूव करता है तो 55.37 का फर्स्ट टारगेट है, सेकंड टारगेट 55.88 का है और थर्ड टारगेट 56.92 का है। तो इसने तीनों टारगेट आज हिट किए, इसका मतलब स्टॉक तो बुलिश जोन में बना हुआ है, लेकिन बाजार साथ नहीं दे रहा है। बाजार में माहौल बहुत ज़्यादा बिगड़ चुका है, क्योंकि जिस तरह से आज बहुत बड़ी गिरावट हुई है, हो सकता है कल भी भयंकर गिरावट हो, तो फिर ऐसी संभावना बन जाती है कि फिर कोई भी स्टॉक संभल नहीं सकता है। तो वहाँ पे जब इतनी बड़ी तेज़ी बनी है, लोग अगर सब प्रॉफिट बुक करने को आ जाएंगे तो लोअर सर्किट भी लग सकता है। तो ऐसे में आप भी अपना प्रॉफिट बुक करने की कोशिश करें। अगर ना हो तो कम से कम आप फिफ्टी फिफ्टी कर लें, जो भी आपका इन्वेस्टमेंट है उसका फिफ्टी परसेंट एक बार प्रॉफिट बुक कर ले, फिफ्टी परसेंट रहने दें। अगर फिर गिरावट होगी तो आप निचले लेवल से खरीदारी करके अपना एवरेज भी नीचे ला सकते हैं, और अगर बाजार चलता रहेगा तो फिर आप मौका मिलेगा तो खरीदारी भी कर सकते हैं। तो संभावना है आप अपने हिसाब से निर्णय ले सकते हैं, क्योंकि बाजार में हम कमाने को आए, अगर नहीं कमाएंगे फिर से प्राइस नीचे आ जाएगी तो कोई फायदा नहीं मिलने वाला, इसलिए आपको निर्णय लेना है। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एक बार एडवाइस ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.